Aslam o Alikum, कैसे हैं आप? ठीक है, अपने आप को टाइम दे रहे हो, अपने आप को टाइम दिया करो और मुस्कुराया करो, ज़िंदगी बेहतर बनेगी। मुस्कुराएं, फिर वीडियो देखें। एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है कि इंसान उस इंसान के साथ रहना चाहता है, उस इंसान के साथ दोस्ती करना चाहता है, उस इंसान की कंपनी उसको पसंद आती है, उस इंसान के साथ रिश्ता जोड़ना चाहता है, पसंद करता है, अपनाता है, जो इंसान दूसरे इंसान को अपने से थोड़ा सा बेहतर समझता है। सपोज़ अगर मैं किसी इंसान को अपने से थोड़ा बेहतर समझूंगा तो मैं उसकी तरफ अट्रैक्ट होऊंगा, चाहे वो बेहतर फिजिकली है, मेंटली है, आपकी अप्रोच है, आपका कॉन्फिडेंस है, कुछ भी है, आप उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। और एग्जैक्टली यानी कि आपका आ, आ, उस बंदे का आपसे ज़्यादा स्टैंडर्ड है, कुछ भी है, लाइक आप, आप किसी भी बंदे की तरफ अट्रैक्ट हो रहे होते हैं ना, आप थोड़ा सा उस बंदे को अपने से बेहतर समझ रहे हो किसी भी मामले में, चाहे खूबसूरती है, कुछ भी है, नफ्सियाती तौर पर मजबूत है, कुछ भी आप समझ रहे हो, जिस वजह से आप उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो। मैं आपको आज यही बताऊं कि कैसे आप नफ्सियाती तौर पर मजबूत, आपका स्टैंडर्ड, आपके बिलीव्स, ये सारा कुछ कैसे आप कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ इसको कहा जाता है सेटिंग द टोन, राइट। यानी कि आप जब किसी से बात करते हैं, एग्जैक्टली आपकी बातों से अगला बंदा आपको जज कर रहा होता है, आप किस टाइप के बंदे हो, ये आपकी बातों से लोग स्मेल कर लेते हैं, जान लेते हैं, भांप लेते हैं कि आप किस टाइप के बंदे हो, आपके एक्शन दूसरे बंदे के लिए कैसे हैं, आप इज्जत दे रहे हो कि नहीं दे रहे, आप में एटीट्यूड है, ईगो है, क्या है। कोई बंदा आता है आप उसको रिस्पेक्ट देते हैं कि नहीं, आपका बात करने का तरीका कैसा है, आपके बिलीव्स कैसे हैं, आपके एक्शंस कैसे हैं, ये सारी चीज़ें अगले बंदे को दिखा रही होती हैं। आपके एक्शन हमेशा अच्छे होने चाहिए, आपका बिलीव सिस्टम ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी को फ़ौरन टॉन्ट करना शुरू कर दे कि जी इमरान खान बुरा है, नवाज शरीफ बुरा है, आपका बिलीव सिस्टम ख़राब है, आप ये बोलते हो, आप वो बोलते हो, भला नहीं। देखो, आप फ़ौरन जब किसी पे टॉन्ट करना शुरू करोगे, किसी पर हावी होना शुरू करोगे, तो एग्जैक्टली अगला बंदा कहेगा कैसा बंदा है यार ये। एग्जैक्टली आप थोड़े से न्यूट्रल होने चाहिए। और एग्जैक्टली देखो, ये सियासत, ये चक्कर, इन चक्करों में कुछ नहीं रखा हुआ कि आप किसी के साथ बहस करो। जो जिस पार्टी को, जिस चीज़ को पसंद कर रहे हो भाई कर रहे हो ना, लाजमी किसी को थोपना है आपने, सिंपल। मैं भी, मेरा भी कोई बिलीफ हो, आपको नहीं पता, सोशल मीडिया पे कभी आप, आपने नहीं देखा होगा कि मेरा, मैं किसकी तरफ मेरा झुकाव है, you don't know. तो क्यों मैं सोशल मीडिया पे लेके जाऊँ? मुझे तो हर पार्टी वाला सुनने वाला है, तो वो मेरे लिए उनका नेगेटिव अप्रोच हो जाएगी। मेरा माइंड सेट है जैसा भी है, तो क्यों किसी को बहस करके बताएं ये ऐसा ही, आप अपने एक्शन से किसी को जाहिर करवा रहे हो, तो एग्जैक्टली अगला बंदा वैसे ट्रीट करेगा। तो ये थोड़ी सी चीज़ें होती हैं जिनको आपने समझना है। आपका बिलीफ सिस्टम, रिलीजन पे बहस कर रहे हो, भाई आपका रिलीजन अच्छा है या आपका फ़िरका अच्छा है, आपके अंदर इखलाक होगा, अगला बंदा आपकी तरफ जो है ना वो होगा, डिक्लाइन होगा, आपकी तरफ झुकेगा। लेकिन आपका इखलाक ही अच्छा नहीं है तो वो बंदा क्यों आपकी तरफ आएगा, चाहे चाहे जितनी मर्जी बहस करते रहो।
तो तबलीग आपका किरदार कर रहा होता है, ये ज़हन में रखें, तबलीग आपकी ज़बान ही आपका किरदार कर रहा होता है। तो इस वजह से किरदार को अच्छा बना। दूसरी चीज़ याद रखिएगा, गाइडिंग देम टू ग्रो। अगर अगले बंदे को आप थोड़ा गाइड करते हो ग्रो करने के लिए ना, एग्जैक्टली अगला बंदा आपकी तरफ आता है, क्योंकि आप उसके लिए एक मोटिवेशन है, आप उसके लिए एक सपोर्ट सिस्टम है। इट डज नॉट मीन कि आप किसी को थोप रहे हो कि ये करो वो, नो, एग्जैक्टली उसको आपसे बात करके अच्छा लग रहा है, एग्जैक्टली आपसे बात करके वो अपने लाइफ के गोल्स की तरफ मोटिवेट हो रहा है, वो आगे जा रहा है। जब अगला इंसान अपने लाइफ के गोल्स की तरफ आगे जाएगा, मोटिवेट होगा, तो वो आपसे अच्छे से बात करना चाहेगा, वो आपके साथ ताल्लुक़ रखना चाहेगा, वो चाहेगा कि इस बंदे को मैं ना छोड़ूं, इस बंदे की बंदे से दूर ना जाऊं मैं। क्यों ना जाऊं दूर? क्योंकि आपसे बात करके उसको कुछ अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, बुरी चीज़ें नहीं मिल रही। आपसे बात करके वो बेहतर महसूस कर रहा है, ना कि लाइक हर वक्त लड़ रहे हो, हर वक्त उस उस बंदे के लिए आप एक टीचर बने हुए डांट रहे हो, ये इस टाइप की चीज़ें कर रहे हो, तो अगला बंदा आपसे चिढ़ेगा, तंग होगा, वो आपसे दूर जाना चाहेगा, वो आपको छोड़ना चाहेगा। तो इस वजह से ये बातें आपने अपने जहन में रखनी है। उसके अलावा याद रखिएगा, एक चीज़ हमेशा जहन में रखनी है, be step ahead of them. उन लोगों से थोड़ा सा आप ऊपर हो। ऊपर होने का मकसद है आपका बिजनेस, आपकी माइंड अप्रोच, आपका बोलना, आप उनसे थोड़ा सा स्टेप अहेड, आगे हो थोड़ा सा। अगर वो लोग आपसे थोड़ा सा आगे हैं ना, तो वो चांसेस है कि अगला बंदा डोमिनेंट हो। तो याद रखिएगा, ज़िंदगी में हमेशा हार्ड वर्क करते रहना। हार्ड वर्क करते रहोगे तो आप हमेशा लोगों से थोड़ा आगे रहो। मैं अपने माइंड पे भी हार्ड वर्क करें, अपने बिजनेस पे भी हार्ड वर्क करें, अपनी चीज़ों पे भी हार्ड वर्क करें, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अपनी अपीयरेंस पे भी हार्ड वर्क कर लें कभी थोड़ा सा, it's it is also very important. थोड़ा सा हार्ड वर्क ज़रूर करना चाहिए इंसान को। ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी होती हैं। मे बी कुछ लोग इन चीज़ों को कहें नहीं ये ज़रूरी नहीं, बट बहुत ज़रूरी ये चीज़ें, हद से ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, जिनका कोई अंदाज़ा भी नहीं कर सकते हम लोग कि इतनी ज़्यादा ये ज़रूरी चीज़ें होती हैं। फिर मेच्योरिटी आपके अंदर होनी चाहिए। एग्जैक्टली मेच्योरिटी क्या है मेरे मुताबिक, आप जब रियलाइज़ करते हो रिश्तों से, लव से ज़्यादा लाइफ का गोल इम्पोर्टेंट है। जिस दिन आपको ये चीज़ रियलाइज़ हो गई ना, बस मुझे अभी बताएं, वो लव ज़्यादा इम्पोर्टेंट है या आपकी लाइफ? चूज़ करें, लॉजिकली चूज़ करें। दिल तो कहेगा वही, बट लॉजिकली क्या चीज़ ज़रूरी है? आपके पास आपका कैरियर ही नहीं है, आपकी जॉब ख़त्म हो रही है, आपका बिजनेस ख़त्म हो रहा है, मुझे बताएं लव चाहिए या वो चीज़ चाहिए? अगर वो चीज़ ख़त्म होगी, लव भी ख़त्म हो जाना है। ये एक कड़वा सच है हमारे माशरे का। मैं सीधी बात बोलूँ, मेरे पास बड़े केसेस आते हैं जहाँ पे आपके पास कुछ नहीं होता, लोग छोड़ जाते हैं। जब था तो होते, नहीं होता तो लोग छोड़ देते। इट्स इट्स वेरी कड़वा सच।
ठीक है, ये बहुत कड़वा सच है, ऐसी इंग्लिश बोली जाती है। कहने का मकसद है कि ये एक बिटर ट्रुथ है जिसको आपने समझना है। आपका बिजनेस, आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ रहे और आप लव पे फोकस किए जा रहे हो, relationship पे सिर्फ फोकस किए जा रहे हो और आगे नहीं जा रहे, एग्जैक्टली आगे जाके सब फिनिश हो जाना है। तो काम करें, बिजनेस पे काम करें, या आपकी जॉब है या लाइफ का गोल है, पर्पज़ है, मिशन है, उसकी तरफ जाओ, वो बड़ा ज़रूरी है लव से ज़्यादा। अगर आपने जिस दिन ये चीज़ रियलाइज़ कर ली और आप काम करना शुरू कर दिए, मेरे मुताबिक आप मेच्योर हो गए। अगर नहीं कर रहे ऐसा तो आप इमेच्योर हो अभी भी, और आपके इमोशंस ने ब्लर कर दिया है आपके विजन को, और आप देख ही नहीं पा रहे, समझ ही नहीं पा रहे कि क्या चीज़ आपके लिए ठीक है, क्या चीज़ आपके लिए गलत है। तो अपने इमोशंस के हाथों ब्लाइंड मत हो, मत ब्लाइंड हो, थोड़ा सा समझें, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप चीज़ों को समझेंगे। फिर ऐसे लोगों को ये मत शो कराएं आप बड़े वीक हो, जैसे do you want me, do you like me, क्या आप, आपको मेरी कंपनी पसंद है, आपको मेरे साथ बात करना अच्छा लगता है। भाई क्यों ये चीज़ पूछ रहे हो किसी से? वाई? आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, आपकी पर्सनैलिटी अच्छी नहीं है, या आप अच्छे नहीं हो, आप क्यों इनसिक्योर हो रहे हो? क्यों किसी के सामने अपने कॉन्फिडेंस को लूज़ कर रहे हो? अगला बंदा डेफिनेटली उसी अप्रोच के साथ आपको देखेगा ना, उसको लग रहा है कि इस बंदे का कॉन्फिडेंस ही नहीं मेरे सामने, तो वो क्यों करना चाहेगा आपसे बात मेरे भाई? इस वजह से ये चीज़ें इनको समझना बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये चीज़ें आगे जाके आपको नुकसान देती हैं। कॉन्फिडेंस होना बड़ा ज़रूरी होता है। मुझे उम्मीद है आपने इस वीडियो से चंद बातें ज़रूर सीखी होंगी। So thank you for watching this video. आखिर में मेरी आप सब लोगों के लिए दिल से दुआ है, अल्लाह आपको खुशियाँ दे और आपके सारे गम धो दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह।